नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। हमारे जीवन में कभी-कभी कुछ इस तरीके से पल आते हैं दोस्तों कि जहाँ पर हमारे जो करीबी लोग हैं, समझो वो हमारे लिए बहुत कुछ करे, तो ऐसे वक्त में बहुत लोगों को ये भी लगता है कि शायद इस इंसान के साथ मैंने अच्छे से रिश्ता नहीं निभाया, इसने तो मुझे सब कुछ दिया लेकिन मैंने शायद इसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया। तो ऐसी ही आज की ये हमारी कहानी है। हमने पहले भी ये कहानी देखी थी, लेकिन कुछ ऐसे बातें आज मुझे आज भी लोग पूछते हैं, तो मैंने मतलब वही सोचा कि ऐसी जो बातें हैं वो ज़्यादा तो ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, क्योंकि आपके दिल में ऐसा कोई दुख हो तो वो मतलब उसको दूर करने के लिए और आपको बहुत अच्छा ज्ञान मिलने के लिए ऐसी जो कहानियाँ हैं उससे आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। एक सच्ची घटना है दोस्तों। ये कुछ इस तरीके से कहानी है कि एक हस्बैंड ने अपने वाइफ को मतलब खोया था और उसकी जो वाइफ थी, उसकी जो पत्नी थी, वो बहुत बड़ी एक्ट्रेस थे और उसका बहुत ज़्यादा रुतबा था, बहुत ज़्यादा उसको मतलब लोग प्यार करते थे, बहुत सारे उसके लोग मतलब फ़ैन थे, उसको बहुत ज़्यादा मतलब सम्मान था उसके समाज में। और इसका जो पति था वो इतना अपने लाइफ में मतलब असफल हुआ हुआ इंसान, वो अच्छा दिखने के लिए भी नहीं, ऐसे वो सोचता था। उसको मतलब जैसे कहीं ना कहीं उसकी लॉटरी ही लग गई, ऐसे उसको वो पत्नी मिली थी। और हमेशा जब तक मतलब उसके साथ वो ज़िंदगी जी रहा था तो जो पत्नी थी उसकी, उसने उसको बहुत ज़्यादा प्यार दिया था और ये भी उसके साथ अच्छे से रहा था। लेकिन फिर भी इसके मन में कुछ ऐसी बात चुभती थी कि जैसे इसकी मतलब जो पहचान है वो बड़े-बड़े लोगों के साथ है, वो लोग वो लोग दिल से भी अच्छे हैं, काश ऐसे ही कोई इंसान के साथ इसकी शादी हुई होती तो अच्छा होता। मेरे मैंने इसको कोई भी सुख नहीं दिया, हम जिस घर पे रहते हैं वो इसने ही हमारे लिए ख़रीदा था, उल्टा हस्बैंड को पत्नी के लिए कुछ लेना चाहिए, लेकिन यहाँ पर सब कुछ तो ये कर रही है मेरे लिए, मैं इसके ज़रा भी लायक नहीं हूँ। ऐसे ही वो हमेशा सोचता था और अपने पत्नी को भी बीच बीच में वो कहता था ये बात, लेकिन एकदम खुलकर कभी भी उसने ये सारी बातें अपने पत्नी को भी कही नहीं और इस तरीके से वो ज़िंदगी जीता था। बाद में दोस्तों जब वो दोनों मतलब थोड़े बूढ़े हो गए तब उसकी जो पत्नी थी उसको कुछ बीमारी हो गई और बाद में वो इस दुनिया से चली गई दोस्तों। तब इसका जो मतलब बोलते हैं ना दुख, वो और भी बढ़ गया और वो और भी सोचने लगा कि जैसे मैंने उसकी ज़िंदगी बर्बाद की, अगर किसी और के साथ शादी उसकी होती तो वो एक अच्छी ज़िंदगी जी पाती। तो इस तरीके से उसके विचार आते थे और वह उसको एक मतलब अकेले में पियानो बजाने की उसको आदत थी। तो इस तरीके से वो अपनी ज़िंदगी किसी तरीके से काट रहा था। एक बार दोस्तों वो जेम्स वैन प्राग जी से मिलने गया था और उसने अपनी सारी बातें उनको कही। जेम्स वैन प्राग जी ये बहुत बड़े साइकिक है और वो आत्माओं के साथ बात कर सकते हैं दोस्तों। तो, तो उन्होंने उसके मतलब उसकी जो पत्नी थी उसके आत्मा को प्रार्थना की कि तुम्हारा जो पति है वो तुमसे बात करना चाहता है, तुम मुझे जो भी संदेश कहोगे मैं तुम्हारे पति को कहूँगा। तो इस तरीके से उन्होंने जब प्रार्थना की तब उसकी जो Soul थी दोस्तों, उसकी जो आत्मा थी वो वहाँ पर आ गई और उसने अपने पति को कुछ इस तरीके से संदेश कहे कि उसने हनी कहा, जैसे वो अपने पति को हनी कहती थी, उसने ये कहा कि हनी मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, इस दुनिया में आने के बाद मेरा जो प्यार है तुम्हारे प्रति वो और भी ज़्यादा बढ़ गया है। तुमने हमेशा मुझसे मतलब सच्चा प्यार किया और तुमने हमेशा मुझसे हमेशा वफादारी दिखाई है। तुम जितना मतलब मुझे बड़ा समझते हो, मैं सच में इस दुनिया में ज़रा भी बड़ी नहीं हूँ। हाँ, पृथ्वी पर मेरे बहुत ज़्यादा फ़ैन थे, लेकिन यहाँ पर मैं सबके जैसी एक लड़की हूँ, एक आत्मा हूँ।
यहाँ पर मैं सच में बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। यहाँ पर लोग एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं। पृथ्वी पर कभी कभी बड़े लोगों को खामखा मतलब जिनको इज्जत नहीं देनी वो उनको भी देनी पड़ती है, लेकिन इस दुनिया में हम दिल से एक दूसरे को सच्चा प्यार करते हैं। इस दुनिया में हम सर्वशक्तिमान ईश्वर को बहुत ही अच्छे से समझ पाते हैं। इस दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमें मतलब नहीं करना और हमें करना पड़ता है। इस दुनिया में हमारी जो भी दिल से इच्छा है उसको हम बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं। मैं सच में यहाँ पर आने के बाद बहुत ही खुश हूँ। लेकिन जैसे तुम सोचते हो कि तुम मेरे लिए ज़रा भी लायक नहीं थे, तुम ऐसा ज़रा भी मत सोचना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। मेरी जो मतलब मेरा जो प्यार है वो हमेशा तुम्हारे लिए ऐसा ही रहने वाला है। और उसका जो पति था दोस्तों, उसको मतलब धीरे धीरे उसके बाल भी बाद में झड़ गए थे मतलब एज के साथ। तो उसने मतलब अपने पत, उसके पत्नी ने बहुत अच्छे से कहा कि तुम जैसे सोचते हो कि मेरे अभी बाल भी झड़ रहे हैं और मेरी पत्नी तो कितनी खूबसूरत थी, तो तुम मतलब तुम्हारा जो प्यार है तो तुम्हारे प्रति है, तुम्हारे बालों के प्रति नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को तुम ज़रा भी तवज्जो मत देना। मैं इस दुनिया में बहुत खुश हूँ और यहाँ पर जब तुम आओगे तब तुम भी मतलब इन सारी चीज़ों को पता मतलब तुम्हें बहुत ही अच्छे से चलेगा। इसलिए किसी भी चीज़ को लेकर तुम दुखी मत होना, मेरा जो प्यार है तुम्हारे प्रति वो कभी भी कम नहीं होगा। और आखिर में उसके पत्नी ने उसको ये कहा कि जैसे तुम अकेले में मतलब अपने ही विचारों में जब पियानो बजाते हो तब मुझे बहुत अच्छा लगता है, और तुमने अपने लिए जो उन्होंने एक अपने लिए एक स्पेशल धुन मतलब क्रिएट की थी, वो भी उसने मतलब कहा कि तुमने अपने लिए जो धुन बन, बनाई है वो भी मुझे बहुत मतलब सुकून देती है। तुम मतलब जैसे जब पियानो बजाते हो तब मैं हमेशा तुम्हारे साथ होती हूँ हनी। तो इस तरीके से बहुत ही अच्छे से उसके पत्नी ने उसको संदेश दिए और ये संदेश सुन के उनके मतलब आंखों में पानी आया और उसने भी कहा कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं हमेशा मतलब पत्नी के लिए मतलब रूप में मैं तुम्हें ही चाहूँगा। और उसके पत्नी ने भी यही कहा कि हाँ ये ज़रूर संभव हो सकता है। तो इस तरीके से ये बहुत ही ज़्यादा भावुक पल थे दोस्तों। ये जो कहानी है कहीं ना कहीं मैं आपको यही नहीं कहना चाहता हूँ इस कहानी से कि जो हमारा सच्चा प्यार है वो कभी भी नहीं मरता, इसलिए आप भी कभी भी मैं उसके लायक नहीं वगैरह ऐसे मत सोचना। आपके आपसे जो सच्चा प्यार करते हैं उससे ज़्यादा आप उनको सच्चा प्यार देने की कोशिश करना। हम जितना हो सके लॉयल, आज लॉयलिटी मतलब एक वफादार रहना एक दूसरे के साथ, ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लग रहा है लोगों को, और इसलिए आज मतलब बहुत ज़्यादा बुरी बुरी चीज़ें हो रही है। मैं आपको इतना ही मतलब हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि जो आपसे वफादार है, वो जो आपसे सच्चा प्यार करते हैं, ऐसे लोगों के साथ जितना हो सके हमेशा आप लॉयल रहना दोस्तों। ये जो लॉयलिटी है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर हम किसी को मतलब फंसा रहे हैं तो हो सकता है कि अगले जन्म में हम किसी से सच्चा प्यार करें और वो हमें फंसाए। इसलिए हम जितना हो सके अच्छे तरीके से अगर जीवन में आगे बढ़ेंगे तो हमारे सामने भी मतलब नेक्स्ट लाइफ में या फिर हमारे आत्मा के सामने वो सारी चीज़ें पल नहीं आएंगे जो दुख हम दूसरे को देते। इसलिए जितना हो सके किसी को भी दुख नहीं देना, जितना हो सके हमारे जो अपने लोग हैं उनसे हम वफादार रहे, जितना हो सके हम अपने जीवन में ऐसी कोई भी गलती ना करें जिससे हमें पछतावा हो, और हम अपने आप को कभी भी ऐसा कम ना समझे दूसरे के मतलब सामने। हमारे अपने जो लोग हैं उनका अगर हमसे सच्चा प्यार है तो वह कभी भी हमें भी मतलब इन सारी चीज़ों से तुलना उसकी नहीं करेंगे। इसलिए जैसे उसके पत्नी ने कहा है कि उसका जो प्यार है अपने पति के लिए हमेशा वैसा ही रहेगा, मैं आपको भी यही कहना चाहता हूँ कि आपने भी अगर किसी अपने को खोया है तो उनका भी जो प्यार है वो आपके प्रति हमेशा वैसा ही रहेगा। आप अपने आप को कम मत समझना। आपका जो सच्चा प्यार है दोस्तों वो कभी भी इस दुनिया से नष्ट नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी के तरफ से इस महीने में हम कुछ ऐसे बच्चों को मदद करने की कोशिश करेंगे जो बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं। उनके नोटबुक्स के लिए, उनके किताबों के लिए और उसके साथ साथ उनके यूनिफॉर्म के लिए हम कुछ उनको मदद करेंगे। तो अगर आप भी ऐसे मतलब कार्य के लिए अपना कुछ योगदान करना चाहते हैं तो आपके सामने जो भी अकाउंट नंबर आ रहा है उसमें आप उसका योगदान कर सकते हैं। इससे उनको बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।